अस्सलाम वालेकुम, welcome to GFXMentor। मैं आपका टीचर इमरान और आज हमारी है क्लास नंबर ट्वेंटियथ और आज बहुत इंपॉर्टेंट सी एक चीज़ आप लोगों को बतानी है। एक छोटा सा पैनल है, appearance का पैनल, और बिलीव मी बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है और बहुत अनोखी सी चीज़ है। मुझे ये नहीं समझ में आता कि ये बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि यार हम इसके अंदर ये कर सकते हैं। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता, लेकिन वाकई बहुत सारे लोग जो ऑलरेडी Illustrator यूज़ कर रहे हैं शायद उनको ना पता हो कि इसमें इतना पावर है। सो आइए हम स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, जो appearance का पैनल है वो बेसिकली ये रहा। यहाँ पर ये एक सूरज या सन की तरह का एक आइकन इसका बना हुआ है। मैं इसको उठा करके यहाँ पर साइड में रख रहा हूँ एंड इसके साथ ही साथ मैं एक ग्राफिक्स स्टाइल जो है इसको भी साथ में रख रहा हूँ, ठीक है ना। इसकी क्या ज़रूरत है ये अभी आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा। इसको थोड़ी देर के लिए मैं छोटा कर रहा हूँ एंड appearance पर आ जाए। देखें बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप जब भी कोई न्यू फाइल लेते हैं तो यहाँ पर कुछ appearance में आपको डिफ़ॉल्ट चीज़ें दिख रही होती है। पहली बात तो नो सिलेक्शन लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे, इसको मैं ज़रा जूम करके दिखा दूँ। नो सिलेक्शन लिखा हुआ आ रहा है, stroke one point fill white आ रहा है, stroke ब्लैक आ रहा है, and opacity default and opacity, फिर यहाँ पे डिफॉल्ट लिखा हुआ आ रहा है। बहरहाल ये है क्या ये सारी चीज़ें, आप जो भी ऑब्जेक्ट बनाते हैं उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो ये दिखा रहा होता है। सो इस वक्त पाथ सेलेक्ट हुई हुई है, इसमें एक stroke लगा हुआ है वन पॉइंट का और fill हुआ हुआ है वाइट, वन पॉइंट का stroke जो है वो ब्लैक है, ठीक है। अच्छा, अब हम कर क्या सकते हैं इस appearance के पैनल पर? वेल, अभी तक के आप लोगों ने ये देखा कि हमारा stroke जो है वो आप लोगों ने stroke वाली क्लास यकीनन देख ली होगी। अगर नहीं देखी तो यहाँ ऊपर ये जो लिंक आ रहा है इस पे एक छोटा सा आई का आइकन आ रहा है, यहाँ ये खुला होगा अभी, इस पे आप क्लिक कर दें। आप यहाँ पे stroke की तमाम प्रॉपर्टीज वाली जो क्लास है वो जरूर देख लीजिएगा क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो, मैं ये समझ रहा हूँ कि आप लोग वो देख चुके हैं, इसलिए अब मैं जो चीज़ बता रहा हूँ वो उससे आगे की चीज़ है, ठीक है। अब अगर मैं stroke यहाँ पर देखें तो मैं यहाँ से भी आके अपने stroke की प्रॉपर्टीज को चेंज कर सकता हूँ। सो मिसाल के तौर पे मैंने इसको stroke कर दिया 14। ना मज़ेदार सी बात यह है कि आप इसमें न्यू stroke भी डाल सकते हैं। अभी तक आप लोगों ने देखा है कि हम हर ऑब्जेक्ट पे एक stroke लगा सकते हैं और एक ही तरह का fill लगा सकते हैं, लेकिन appearance का पैनल आपको इस चीज़ की फ्रीडम देता है कि आप एक ही ऑब्जेक्ट पर मल्टीपल तरह के स्ट्रोक्स लगा सकें। कैसे, आए मैं बताता हूँ। फर्स्ट देखें यहाँ पर इस वक्त एक stroke लगा हुआ है 14, सही है। दूसरी चीज है कि यहाँ पर fill लगा हुआ है। पहले मैं एक सिंगल stroke की एक और प्रॉपर्टी बता दूं, उसके बाद मैं multiple strokes के ऊपर आता हूँ। एक और बहुत इंपॉर्टेंट सी चीज़ है कि देखें यहाँ पर भी बिल्कुल आपने यकीनन लेयर्स वाली जो क्लास देखी होगी, ये बिल्कुल लेयर्स की तरह से थोड़ा सा ये काम कर रहा होता है कि स्टैकिंग ऑर्डर है, ठीक है। स्टैकिंग ऑर्डर से मुराद अगर मैं यहाँ पे fill चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे fill ऑरेंज है, और यहाँ पे stroke ब्लैक है। अगर मैं इस stroke को पकड़ के नीचे ले आऊं तो आपका fill ऊपर आ जाएगा, stroke नीचे चला जाएगा। सो, अगर मैं इवन stroke का वेट बढ़ाऊं भी तो वो सिर्फ उसके पीछे से बढ़ रहा होगा, इसके अंदर भी जा रहा होगा डेफिनेटली, लेकिन वो नजर क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि यहाँ पर इस वक्त हमने इसको पीछे रखा हुआ है। सो, अगर मैं इसको हाइड कर दूं fill को यहाँ से आई की तरफ तरफ से, तो ये देखें क्या होता है कि आपका stroke दिख रहा है, ठीक है। ये एक बहुत काम की चीज़ है कि अगर आप stroke को सिर्फ पीछे रखना चाह रहे हैं और आगे नहीं रखना चाह रहे हैं तो यस, ये यूज़ किया जा सकता है। बहरहाल मैं इसके stroke का वेट कम कर रहा हूँ, ठीक है। एंड लेट से मैं इसमें डैश लाइंस डाल रहा हूँ, ठीक है। अब ये जो डैश लाइंस अगर आपको दिख रही हैं सबको कि किस तरह से आ रही हैं कि यहाँ पे डैशेस आ रहे हैं, और चाहे तो मैं stroke का वेट और कम कर देता हूँ, ठीक है। मैं ये चाह रहा हूँ कि इसके साथ एक और stroke आ जाए, राइट। और ये वाला जो stroke है इसका कलर आ, समझ लें मैं रखना चाह रहा हूँ येलो, और इसके पीछे एक और stroke देना चाह रहा हूँ रेड। तो दूसरा stroke किस तरह से लाएंगे? यहाँ देखें, अगर सीसी वर्जन है आपके पास तो आपके पास यहाँ पर नीचे आइकन्स आ रहे होंगे एंड यहाँ से आप न्यू stroke ऐड कर सकते हैं। फिर बहरहाल अगर ये आइकन ना भी आ रहे हो तब भी आप यहाँ पर जा करके ऐड न्यू stroke कर सकते हैं, राइट। और जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे ये आपके पास एक और stroke ऐड कर देगा। अब ये एग्जैक्टली वही वैल्यूज का है। मैं इसका कलर चेंज कर रहा हूँ, पहले तो मैं इसका रेड कलर कर रहा हूँ एंड दूसरी बात कि इसका डैश जो है वो मैं ख़त्म कर रहा हूँ और ये सॉलिड हो गया। अब ज़ाहिर है ये बिल्कुल उसके पीछे छुप गए हैं जो मेरे जो येलो डैशेस थे, क्यों? क्योंकि ये ऊपर है, इसको आप नीचे ले जाओ, ठीक है। सो अगर आप देखें तो आपका stroke कुछ इस तरह का आ रहा है, राइट। मैं fill इसका चेंज कर रहा हूँ बिकॉज यहाँ पे कलर बहुत ज़्यादा खिचड़ी बन गई है। Let's go for grey colour, ठीक है, ताकि आप लोगों को ये क्लियरली stroke नजर आए। नाउ मैं ये चाह रहा हूँ कि एक और stroke आ जाए। सी, मजेदार सी बात है ना कि हम stroke पे stroke लगाए जा रहे हैं। सो लेट से मैं एक और stroke चाह रहा हूँ इसमें, और इस बार stroke थोड़ा सा चौड़ा चाह रहा हूँ, यानी थिक चाह रहा हूँ, ठीक है। So let's go ahead and add new stroke. Again मैं बता रहा हूँ कि अगर सीसी वर्जन नहीं है आपके पास, पुराना वर्जन है और या किसी वजह से यहाँ पर ये आइकन्स नहीं आ रहे हैं, तो you can always add your stroke from here और otherwise you can click over here, ठीक है। सो जैसे ही मैंने क्लिक किया ये एक stroke और ऐड हो गया, और इस बार मैं अपने stroke का कलर ब्लू कर देता हूँ, ठीक है। और जाहिर है अब नज़र नहीं आ रहा, क्यों? क्योंकि ये देखें आप गौर से कि ये इन दोनों के नीचे है, ठीक है, कोई मसला नहीं है। हम इसको stroke को बड़ा करते हैं क्योंकि मुझे इसको नीचे ही रखना था। एंड दिस लाइक ये अब देखें डैश आ रहा है, फिर से आप इसको डैश हटा दें, आप इसकी थिकनेस और बढ़ाना चाहें बढ़ा लें, ठीक है जी। सो Yes this is quite interesting कि अब ये आपके पास एक इस तरह का stroke बना हुआ आ रहा है। और मज़े की बात ये सिंगल stroke ही है और मतलब एक ही पाथ में multiple strokes आप लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, ठीक है? ना इसका एक काम आप ये कर सकते हो कि जो मैंने ग्राफिक स्टाइल का पैनल आप लोगों को कहा था कि इसको भी सामने रखिएगा। देखिए, इसको ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट रखें और यहाँ पर आके न्यू कर दें। अब ये स्टाइल आपके पास सेव हो गया, एटलीस्ट इस फ़ाइल में सेव हो गया, ठीक है। और मैं जैसे यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से appearance में से तो हट जाएगा, लेकिन अगर आप appearance से नहीं हटाते हैं, आप जब भी कोई चीज़ बनाएंगे वो बिल्कुल इसी तरह से समटाइम्स बनी हुई आ रही होती है, अगर वही appearance इस पर अप्लाई हो रही हुई तो। लेकिन फिर भी आप अगर डिफ़ॉल्ट stroke वगैरह कर देते हैं तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट पर, चाहे किसी तरह का भी शेप हो, आप उस पर अपना ये स्टाइल सिंपली यहाँ पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। गुड ना, बहुत काम की चीज है यार ये। ऑलराइट, सो चलें यहाँ तक तो हो गया। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो आपके पास एक ऑप्शन आ रहा है fill का भी, which means कि आप fill भी इसके अंदर मल्टीपल ऐड कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ से एक fill ऐड कर रहा हूँ उस पर, और अब देखें ये सबसे टॉप पर आया है, सही है। आप चाहें तो उसको उठा करके यहाँ नीचे रख लें, सही है। और इसका कलर जो है मैं जी ये वाला ग्रेडियंट डाल रहा हूँ, ठीक है। अब देखें वो ग्रे मौजूद था ऑलरेडी, और एक और ऊपर से मैंने ग्रेडियंट fill डाल दिया है, ठीक है। अगर आप इसके ये छोटा सा एरो जो आ रहा है इसको क्लिक करें तो आपके पास एक और ऑप्शन आ रहा है। हाँ, बहरहाल ये आपके strokes में भी आ रहा होता है ओपेसिटी वगैरह का। यहाँ से आप क्लिक करके इसकी ओपेसिटी डाउन करना चाह रहे हैं डाउन कर लें, या अगर आप ग्रेडियंट को चेंज करना चाह रहे हैं तो आप ग्रेडियंट का पैनल खोल लें और आप उसको चेंज कर दें। सो फॉर एग्जांपल मैंने इस ग्रेडियंट को थोड़ा और फैला दिया, लाइक इस तरह से एंड इस तरह से, ठीक है। तो आप ये बहुत आसानी के साथ इस तरह से अपने ग्रेडियंट्स को भी एडजस्ट कर सकते हैं। ना इसकी ओपेसिटी 63% है, सही है। आप कम करना चाह रहे हैं और कम करना चाह रहे हैं कम कर दें, मगर <clears throat> आप ये देखें कि ये एक ही ऑब्जेक्ट है और उसके अंदर मल्टीपल मैं फिल्स डालता जा रहा हूँ। एक और fill ऐड करते हैं, बट उसके लिए मैं काम ये करता हूँ कि मैं जा रहा हूँ अपने पास जो स्वॉचेस हैं हमारे पास लाइब्रेरीज, और अगर आप लोगों को स्वॉचेस की लाइब्रेरीज का नहीं पता तो फिर से यहाँ पर एक और लिंक मैं दिया है, ये आई लिखा हुआ छोटा सा आइकन आई वाला है, उस पर क्लिक करें और वहाँ पर आपको स्वॉचेस वाली क्लास भी लिंक मिल जाएगा। वो पहले उसको देख लें अगर स्वॉचेस नहीं पता आपको कि क्या है। नाउ यहाँ पर मैं पैटर्न्स खोल रहा हूँ और पैटर्न्स में basic textures, basic graphic textures on कर रहा हूँ, ठीक है।
लेट से मैं इसमें एक और fill ऐड करना चाह रहा हूँ, यहाँ से ये मैंने ऐड किया और ये देखें इस वक्त टॉप पर आ रहा है और ये वही वाला आ रहा है जो कि अभी तक के हमने यूज़ किया था, जो लास्ट वाला, ठीक है। मैं इसको फिर से यहाँ इसके अंदर ला रहा हूँ। अब देखें पहला fill ग्रे है, दूसरा fill ये ग्रेडियंट है, तीसरा fill भी ग्रेडियंट है, लेकिन मैं इसमें टेक्सचर चाह रहा हूँ लाइक दिस, ये वाला या ये वाला, कोई भी एक टेक्सचर सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। एंड लेट्स से मैं ये लाइंस जो डायगोनल लाइंस वाला है ये टेक्सचर सेलेक्ट कर रहा हूँ। और अब देखें आपके पीछे वो ग्रेडियंट भी दिख रहा है, सही है। आप चाह रहे हैं कि जी ग्रेडियंट इसके ऊपर आ जाए तो ठीक है, इसको नीचे कर लें, ठीक है। और ये वाला जो fill है जिसमें टेक्सचर मैंने डाला है, इसकी ओपेसिटी वाला पैनल खोलें और यहाँ से आप चाहें तो इसकी ओपेसिटी डाउन कर सकते हैं, या इवन आप यहाँ से मल्टीप्लाई या ओवरले कर सकते हैं। ना ओवरले वगैरह क्या है, ये ब्लेंडिंग मोड्स आज मैं नहीं पढ़ा रहा आप लोगों को। ब्लेंडिंग मोड्स आप लोगों को आ, मैं फिर किसी क्लास में डेफिनेटली बताऊंगा ज़रूर कि ब्लेंडिंग मोड्स होते क्या हैं। Let's do one more change कि ये जो ग्रे कलर था मैं इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। एंड यस, यहाँ से ये मैंने ये कर दिया। ये जो ग्रेडियंट है इसका भी मैं ब्लेंडिंग मोड चेंज कर रहा हूँ। ओपेसिटी में जाके इसको मैं यहाँ से कलर बर्न कर देते हैं ताकि थोड़ा सा रेडिश टोन आ जाए, ठीक है। नाउ सी दिस, अब ये तमाम तर एक ही ऑब्जेक्ट है, मुझे इतनी सारी इसमें डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ी, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ से न्यू कर दूं फिर से ये मेरा एक और नया स्टाइल बन गया। और लेट से मैं बिल्कुल डिफॉल्ट ऑब्जेक्ट बनाता हूँ कोई भी, लेट से मैं ये एक स्टार बना देता हूँ और लाइक दिस, ये मैंने स्टार बना दिया, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लें और मैंने चाहे तो आप ये लगा दें, चाहे तो आप ये लगा दें, एंड दैट्स इट। आपके पास एक बना बनाया स्टाइल मौजूद है और आप कभी भी किसी भी ऑब्जेक्ट पर ये स्टाइल अप्लाई कर सकते हैं। एंड आई होप कि ये आप लोगों को बहुत ही काम आएगा, ठीक है जी। चलें जी, एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि Appearance के पैनल में हम और क्या-क्या कर सकते हैं, राइट। अच्छा, Appearance के पैनल में तीसरा यहाँ पे जो बटन दिया हुआ है एफएक्स, ऐड न्यू इफेक्ट, अगर ये ना आ रहा हो तो यहाँ पर तो एज सच आपके पास ऑप्शन नहीं है, लेकिन आप ये ज़रूर कर सकते हो कि इफेक्ट्स में जाएं और यहाँ से कोई भी इफेक्ट अप्लाई कर लें। सो लेट से मैं इसमें एक ड्रॉप शेडो ऐड करना चाह रहा हूँ जी। सो मैंने क्लिक किया ड्रॉप शेडो पे, प्रीव्यू ऑन करिएगा, ये आपका ड्रॉप शेडो आ रहा है। मैं इसको इस तरफ से उठा करके सेंटर में लाना चाह रहा हूँ, तो मैं इसका एक्स ऑफसेट जो है बिल्कुल ज़ीरो कर रहा हूँ राइट। प्रीव्यू ऑन रखिएगा ताकि आपको दिखता रहे कि क्या हो रहा है। कलर आप चेंज करना चाह रहे हैं, मैं इसका कलर थोड़ा सा आ, ये इस तरह का ब्राउन टाइप का कलर लेना चाह रहा हूँ, या थोड़ा सा और ऑरेंज की तरफ चले जाए, वार्म शेडो चाह रहा हूँ, ठीक है। दैट्स इट, इसको ओके करें एंड सी दिस, ये आपके पास यहाँ पे ऐड हो गया है, ठीक है। अब ये चूंकि आपका पूरा ऑब्जेक्ट था सेलेक्टेड तो उस पर अप्लाई हुआ है, सही। आप चाहें तो ये इफेक्ट हटा दें। अगर मैं चाह रहा हूँ कि जी सिर्फ मेरी जो ये ब्लू वाली आउटलाइन है इसके ऊपर ड्रॉप शेडो अप्लाई हो, तो इसको आप सेलेक्ट रखें, ठीक है, और फिर आप जाकर के इफेक्ट अप्लाई करें। ड्रॉप शेडो देखें यहाँ लास्ट जो इफेक्ट होता है वो अप्लाई किया हुआ यहाँ पर आ रहा होता है। <clears throat> यहाँ से मैं आगे जैसे ही प्रीव्यू ऑन करता हूँ, अब देखें ये वाला जो शेडो है ये सिर्फ इस ब्लू stroke पर अप्लाई हुआ है, जिसकी वजह से ये स्टार के अंदर भी आ रहा है। सो, याद रखिएगा कि आप किस चीज़ पर इफेक्ट लगा रहे हैं, ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप देखभाल के इसमें इफेक्ट लगाएं, ठीक है। सो, एक और मेरा स्टाइल यहाँ पे रेडी हो गया। अब देखें फ़ायदा, मेरे पास बने बनाए स्टाइल रेडी हो चुके हैं बहुत सारे, और <clears throat> मतलब एक ही के फॉर्मेशंस हैं डिफरेंट। अब मैंने ये एक बनाया राउंडेड रेक्टेंगल, और आप चाहें तो ये स्टाइल रख लें, चाहें तो ये रख लें, चाहें तो ये रख लें, and that's it. It's so easy, it is so easy. आप बहुत ही मज़ेदार किस्म की चीज़ें बना सकते हैं, बट प्लीज़ एक चीज़ का ख्याल रखिएगा, थोड़ा सोच समझ के कलर्स यूज़ कीजिएगा, थोड़ा सोच समझ के अपने इफेक्ट्स वगैरह लगाइएगा, बहुत ज़्यादा ओवरबोर्ड मत कर दीजिएगा। बहुत ज़्यादा ओवर हो जाते हैं चीज़ें तो फिर बहुत बुरी लगने लगती हैं। और एक और बात बता दूं, जितने ज़्यादा इफेक्ट्स आप लगाएंगे आपका सिस्टम थोड़ा सा स्लो होता जाएगा। सो मेक श्योर कि आप इफेक्ट्स पे थोड़ा सा हल्का हाथ रखें, ठीक है। एक चीज़ तो चलें एक और काम की चीज़ बनाते हैं। <clears throat> बहुत सिंपल सा काम, मैं सिंपल सी एक लाइन डाल रहा हूँ, ठीक है, और हम वही multiple strokes बना रहे वाले हैं। तो मैं एक छोटा सा एक ये बनाना चाह रहा हूँ कि जिस तरह से गेम्स में या रोड मैप्स होते हैं उस पर एक सड़क बनी हुई आ रही होती है, रोड बना हुआ आ रहा होता है, एंड मुझे वो एक स्टाइल बनाना है, और वो किस तरह से बनेगा देखें। सबसे पहले तो मैंने एक ये stroke लिया हुआ है और सिंपल सी एक लाइन है, ठीक है, और इसका मैं कलर जा कर के चेंज कर रहा हूँ ग्रे, ठीक है, और stroke मैं कर रहा हूँ थिक तकरीबन और ज़्यादा सी 80 पॉइंट्स, या बहुत ज़्यादा हो गया यार, 40, ठीक है। <clears throat> और इसके बीच में आ, आ, मुझे वाइट लाइंस चाहिए जो कि आप लोगों ने रोड्स पर देखी होंगी। <clears throat> मैं एक और stroke यहाँ से ऐड कर रहा हूँ, ऐड न्यू stroke, और इस बार मैं stroke का कलर वाइट कर रहा हूँ और इसका जो वेट है मैं कम करके तकरीबन 6 पॉइंट्स कर रहा हूँ, बल्कि और कम कर दें, आई थिंक 4, एंड मैं ज़रा जूम करके भी आपको दिखा दूं कि बन क्या रहा है, ठीक है। ये फोर है पॉइंट्स प्लस हमें डैश लाइंस चाहिए, ठीक है। और डैश लाइंस जो है मैं इसका डैश बड़ा कर रहा हूँ थोड़ा सा, एंड लाइक दिस। और इनके बीच में अगर आप गैप कम करना चाह रहे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, यहाँ से गैप बता दें कि कितना चाहिए। सो लाइक इस वक्त तकरीबन थर्टी पॉइंट्स की डैश है और एट पॉइंट्स का गैप है, राइट। सो ये भी हो गया। <clears throat> मैं इसके साइडों में थोड़ा सा एक बॉर्डर चाह रहा हूँ, तो मैं फिर से एक और न्यू stroke ऐड कर रहा हूँ। और ये जो न्यू stroke है मैं इसको सबसे नीचे रख रहा हूँ। इसका मैं कलर थोड़ा सा आ, अच्छा पहले तो इसके डैशेस हटा दें, सही है, सॉलिड मुझे चाहिए। और इसका वेट मैं 60 पॉइंट्स रख रहा हूँ। याद रखिएगा जो हमारी पिछली वाली थी आ, <clears throat> उसका 40 पॉइंट्स था, ये 60, बल्कि नहीं इसको मैं और कम कर रहा हूँ, मैं इसको तकरीबन कर रहा हूँ 50, ठीक है, या और कम कर लें, सॉरी, तकरीबन लेट्स से 44। बस ये थोड़ा सा इसका मुझे ये बाहर निकालना था और इसका मैं कलर ग्रे डार्क वाला रख रहा हूँ, ठीक है ना। एक और stroke, ठीक है, और इस बार मैं इसको नीचे रख रहा हूँ, या नीचे वाले को सेलेक्ट करें तो, क्योंकि दोनों सेम ही है ये, राइट। इसको मैं थोड़ा सा लाइट ग्रे कर रहा हूँ और इसका वेट मैं 60 पॉइंट्स कर रहा हूँ, ठीक है। और ये लाइट ग्रे भी तकरीबन थोड़ा सा इतना होगा। एंड दैट्स इट। ज़रा जूम आउट करके देखें तो ये आपकी एक तरह से सड़क बन गई। और याद रखिएगा ये सिर्फ एक stroke है, नथिंग एल्स। इसको यूजुअली सेलेक्ट करने में थोड़ा सा मसला होगा, मगर मज़ेदार सी बात ये है कि आप <clears throat> कोई सी भी stroke ले लें, आप चाहे आप पेंसिल से बना लें या आप किसी भी चीज़ से बना लें। तो लेट से मैं पेंसिल लेता हूँ और मैं इस तरह से एक लाइन डाल देता हूँ, ठीक है। और इस पर मैं, उप्स, सॉरी सॉरी सॉरी, गलती हो गई, गलती हो गई। इसको पहले आप प्लीज़ यहाँ पर आके स्टोर कर दें, वरना ये आपके हाथ से चली जाएगी, ठीक है। सो <clears throat> मैंने एक पेंसिल ली और ये इस तरह से बहुत बुरी सी लाइन बनाई है यार, रुक जाओ। ये मैंने एक इस तरह से लाइन बना दी और इस पर आकर मैंने क्लिक कर दिया। सीधे आपकी कितनी मज़ेदार सी सड़क बन गई यार। कार्टूनिश है आई नो, बट यस ये काफ़ी हेल्पफुल है यार, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। हाँ, अगर तमीज़ से आप कोई चीज़ बनाएं तो वो ज़्यादा बेहतर बनेगी। एंड लेट्स सी, हम इससे ये कर सकते हैं कि मैंने एक राउंडेड रेक्टेंगल लिया और लेट्स से ये पॉइंट मैंने डिलीट कर दिया, इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर रहा हूँ, ठीक है। एंड uh, इसी stroke की मैंने कॉपी ली और इसको रोटेट कर लें, ठीक, और बिल्कुल इसके सेंटर में ला के रखें। मेक श्योर कि आपका स्मार्ट गाइड ऑन है, मेरा ऑफ था। सो, फ़ायदा क्या है स्मार्ट गाइड का कि जी ये जब आप इसके पास लेकर आएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि जी आप बिल्कुल सेंटर में लगा रहे हैं। एंड देन फाइनली आप इसको एवरेज एंड ज्वाइन, ये आप लोगों को बहुत पहले पता है, बता चुका हूँ, ठीक है। सो, हाँ, तमीज़ से अगर आप बनाएंगे तो थोड़ा सा अच्छा बन जाएगा, वरना मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। सो आई बिलीव आप लोगों को यहाँ तक के ये समझ में आया होगा। और appearance का पैनल यूज़ करें, बहुत ही काम की चीज़ें आप कर सकते हैं। बस मेक श्योर कि आप चीज़ों को प्लान करके करें, विदाउट एनी प्लान अगर आप चलेंगे नहीं मज़ा आने वाला है, ठीक है। अगेन मैं ये कहूँगा कि यार क्लास छोटी है मगर चीज़ बहुत बड़ी है, इसमें बहुत कुछ हो सकता है। प्लीज़ इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। मुझे बहुत सारे styles बना के दिखा रहे हैं आप लोग। तो आई होप आप लोगों को ये क्लास भी अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर सब्सक्राइब अभी तक आप लोगों ने नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, राइट। Thank you.